Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे रगड़ा पैटिस गुजरात का स्पेशल। उसके लिए रगड़ा बनाने के लिए मैंने पीला मटर ले लिया है। इसको मैंने रात भर भिगो दिया था सात से आठ घंटे के लिए। ये देखिए अच्छे से ये मैं ये हो गल गया है। उसके बाद ये हम एक कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसको थोड़ा सा उबाल लेंगे। इसमें पानी दे दिया मैंने, ज़्यादा पानी नहीं देंगे, थोड़ा सा बस मटर सारा डूब जाए उतना ही पानी देंगे। और ये एक चम्मच हल्दी दे दिया मैंने और थोड़ा सा नमक दे देंगे स्वाद अनुसार। इसको छः से सात सीटी आने तक उबाल लेंगे। ये देखिए हमारा मटर अच्छे से गल गया है, मटर उबल गया है। अब हम चलते हैं इसको मसाला लगाने के प्रोसेस में। अभी इसका मसाला बनाने के लिए इसमें मैंने एक पैन गरम कर लिया है। दो से तीन टेबलस्पून हम इसमें तेल लेंगे, रिफाइंड ऑयल लेंगे। इसको गरम होने देंगे। इस चाट को आप एक बार बना के देखिएगा, बहुत ही tasty और yummy बनता है। इसमें मैंने एक पिंच हींग दिया है, एक चम्मच मस्टर्ड सीड देंगे, फिर एक चम्मच जीरा देंगे, सादा जीरा। इन सबको हम एक मिनट के लिए पकने देंगे अच्छे से। उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा गरम मसाला दिया है। आपके पास चाट मसाला है तो चाट मसाला भी आप दे सकते हैं। ये मैंने यहाँ पे रेड चिली पाउडर दिया है, ये spicy वाला नहीं है, कलर वाला है। फिर थोड़ा सा फ्रेश धनिया मैंने इसमें दिया है। इसमें हमने जो मटर उबाल के रखा था वो ट्रांसफ़र करके छः से सात मिनट तक इसको अच्छे से पकाएंगे, मसालों के साथ पकाएंगे। मेरे पास आज घर में ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स तो अवेलेबल नहीं था, जो अवेलेबल था उसी में मैंने बनाया है आज ये चाट को। बहुत ही tasty बनता है। ये देखिए अच्छे से मसाले के साथ पक गया है और अच्छे से मैश भी हो जा रहा है। ऐसे थोड़ा-थोड़ा हम इसको मैश कर देंगे ताकि ग्रेवी थी हमारा थोड़ा मोटा हो जाए। फिर मैंने पैटिस के लिए आलू उबाल लिया है। इन सब आलू को हम अच्छे से मैश कर लेंगे, अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि एक भी गुलटियाँ ना रह जाए, नहीं तो पैटीज़ अच्छा नहीं बनेगा। और इसमें मैं थोड़ा सा नमक और बस भुना हुआ जीरा डालूंगी। मेरे पास चाट मसाला अवेलेबल नहीं था, आपके पास अवेलेबल हो तो आप चाट मसाला दे सकते हैं। और अगर आप spicy खाते हैं तो इसमें ग्रीन चिली भी आप दे सकते हैं या फिर रेड चिली पाउडर दे सकते हैं। अच्छे से इसको मैश कर लेंगे। इसको मैश करने के बाद यहाँ पे मैं दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर लूँगी। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं हो तो मैदा भी आप यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे एक टेबलस्पून। और अब अच्छे से अपने हथेली पे ऑयल ग्रीस करके दोनों साइड से पैटीज़ बनाएंगे। अब दोनों साइड से ठीक से एक इक्वल वे में प्रेस करके पैटिस, हर सारे पैटिस को हम रेडी करेंगे। ये देखिए सारे टिक्की के जैसे ये रेडी हो गया है। अभी हम थोड़ा सा तेल ही देंगे क्योंकि हम इसको डीप फ्राई नहीं करेंगे, शैलो फ्राई करेंगे। तो मैंने पैन में तेल गरम कर लिया है। अब फ्लेम को मीडियम रखते रखेंगे और सारे पैटिस को इसमें देंगे। फ्लेम मीडियम रखें, ना हाई रखें ना ज़्यादा लो रखें। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अगर आप इसमें रेड चिली पाउडर देते तो इसका कलर रेडिश आता। मैंने कोई स्पाइसेस यूज़ नहीं किया, इसलिए मेरा टिक्की का कलर ऐसा आया है। ये देखिए हमारा दोनों साइड दोनों साइड ऐसे ही हम पलट के पका लेंगे टिक्कियों को। और ये देखिए अच्छे से फ्राई होने के बाद टिक्की कितना सुंदर लग रहा है। सारे टिक्की को हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ऐसे ही बाकी सारे टिक्की जितना भी है हम सबको रेडी कर लेंगे बना के। जब तक ये टिक्की बनता है हमने हम पहले टिक्की वो लेके इसको हम प्लेटिंग करते हैं। ये देखिए पहले हम एक थोड़ा सा रगड़ा देंगे, फिर ये पैटीज़ को देंगे। ये गुजरात का स्पेशल है रगड़ा पैटीज़ डिश। इसको आप आलू टिक्की चाट भी बोल सकते हैं। ये देखिए मैं फिर इसके ऊपर दही दूंगी। मेरे पास आज इमली का पल्प अवेलेबल नहीं था, मैंने उसका रिप्लेसमेंट ये देखिए रेड चिली सॉस से कर दिया है। मेरे पास धनिया पत्ती का चटनी भी नहीं था, इसीलिए मैंने रेड चिली सॉस दे दिया है, भुना हुआ जीरा पाउडर दिया और फिर ये आलू भुजिया दे दिया मैंने। और थोड़ा सा प्याज चॉप करके रखा था, थोड़ा सा कुकुम्बर चॉप किया मैंने और थोड़ा सा टमाटर और ये धनिया पत्ता। अगर दही आप नहीं दे रहे हैं तो आप लेमन स्क्वीज़ कर सकते हैं इसमें। और मैंने थोड़ा सा नमक दे दिया है और ग्रीन चिलीज में थोड़ा सा काट के रखी थी वो दे दिया मैंने। और ये फिर से ऊपर से मैंने थोड़ा सा कलर वाला मिर्ची पाउडर दे दिया। हमारा ये चाट रेडी है। आप भी इस रेसिपी को एक बार प्लीज़ बना के ट्राई कीजिएगा, कमेंट में बताइएगा, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.